हेलो दोस्तों, welcome back to Tutor'sTips। मैं हूं सरबजीत सिंह। आज हम करेंगे next question, question number 7 NPO का Usha Publication की बुक से। चलिए खोलिए अपनी बुक और देखिए क्वेश्चन नंबर 7 हमारे पास क्या बोला उसको निकालने के लिए उसने हमें find out the amount of subscription to be credited in the income and expenditure account of Lions Club for the accounting period 31 December 2015 from the following information. अब इस समय भी हम सब्सक्रिप्शन का अमाउंट निकालेंगे जो Income and Expenditure account को क्रेडिट करना है। तो चलिए शुरू करते हैं। अब इस समय हमारे पास जो सब्सक्रिप्शन रिसीव दिया हुआ है वो आपको ईयर वाइज दिया हुआ है। 2014 का अलग दिया हुआ है, 2015 का अलग दिया हुआ है, 2016 का अलग दिया हुआ है। और आपको टोटल एक्टिव मेंबर भी बताए हैं और ईच कितना सब्सक्रिप्शन पे कर रहे हैं वो भी अमाउंट बताया हुआ है। और एरियर बताया हुआ है जो 2014 का है, जो बिगिनिंग में है 2015 के, मीन्स ओपनिंग एरियर भी बताया हुआ है, क्लोजिंग आप निकाल लोगे। तो चलिए इसको कैसे करते हैं देखते हैं। चलिए सोल्यूशन स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले लिखते हैं कैलकुलेशन अमाउंट ऑफ सब्सक्रिप्शन। अब सब्सक्रिप्शन को कैलकुलेट करने का सिंपल सा फार्मूला है, total number of members into rate of subscription. आपको क्लोजिंग सब्सक्रिप्शन वगैरह निकालने की जरूरत नहीं है आउटस्टैंडिंग, बिकॉज आपने तो सिंपल सा अमाउंट निकालना है जो आपको गिवन है और जो आपने Income and Expenditure account को क्रेडिट करना है। आपको यहाँ पर गिवन है टोटल मेंबर है हमारे पास 1800, उनका सब्सक्रिप्शन कितना है फॉर 15 रुपीज। तो टोटल सब्सक्रिप्शन हमारे पास कितना आ गया, टोटल सब्सक्रिप्शन हमारे पास बन गया 27,000। सो जो amount of subscription credited to be income and expenditure account है वो है 27,000। अगर आपने आउटस्टैंडिंग सब्सक्रिप्शन निकालना है तो आप इसमें से subscription received in the year less कर सकते हो। अगर उसको लेस कर देते हो जो बैलेंस बच जाएगा वो आपका outstanding subscription at the end for the year 2015 के लिए निकल जाएगा, ठीक है। लेकिन आपसे पूछा गया है Income and Expenditure account को कितना अमाउंट जाएगा, तो आप सीधा ही निकाल के लिख सकते हो, ठीक है। अगर आप आउटस्टैंडिंग सब्सक्रिप्शन निकालना चाहते हो तो 27,000 से आप 25,320 माइनस करोगे subscription received during the year, तो आपके पास आउटस्टैंडिंग सब्सक्रिप्शन हमारे पास क्लोजिंग आ जाएगा 1680। अगर आपको कोई भी डाउट है तो प्लीज़ कमेंट कीजिए, हम आपके कमेंट को रिप्लाई करेंगे जल्द से जल्द, जितनी जल्दी हो सकता है उतनी जल्दी रिप्लाई करेंगे। वीडियो को लाइक करें, शेयर करें अपने फ्रेंड्स और रिलेटिव के साथ, और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। बेल आइकन को प्रेस करें ताकि आपको लेटेस्ट वीडियो की नोटिफिकेशन मिल सके। Thanks for watching, bye bye, good morning, good afternoon, good evening, good night. जब भी आप वीडियो को देख रहे हो, सत श्री अकाल।